नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल के आई कि कर्मचारियों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। खाते में इस दिन आएगा 18 महीने का डीए, कर्मचारियों को मिलेंगे इतने हजार रुपए। तो दोस्तों, हम आपको सब डिटेल में बताएंगे कि कर्मचारियों को 18 महीने का डीए एरियर कब मिलेगा। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितने भी न्यूज़ आती हैं उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुँच के। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों, केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशनों के लिए जल्दी ही बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। त्योहारी सीजन शुरू हो गया है। सरकार ने डीए में बढ़ोतरी कर कर्मचारियों को सौगात दे दी है। इसके साथ ही अब 18 महीने के डीए एरियर पर भी फैसला सुना सकते हैं, जिससे पहले अगस्त में नेशनल काउंसिल के सचिव शिव गोपाल मिश्रा ने कैबिनेट सचिव और नेशनल काउंसिल के अध्यक्ष को एक लेटर भी भेजा था। अगर इस पर फैसला होता है तो केंद्रीय कर्मचारी और पेंशनरों के खाते में मोटी रकम आएगी। दोस्तों, केंद्रीय कर्मचारियों का लंबे समय से 18 महीने के डीए बकाया है, जिसका इंतजार वो लंबे समय से कर रहे हैं। सरकार की तरफ से इसकी घोषणा की जाने वाली है। सूत्रों के अनुसार इस महीने के अंत तक सरकार बकाया एरियर पर फैसला सुना सकती है। 18 महीने वाले डीए एरियर का लेकर भेजा गया लेटर का जवाब जल्दी ही आ सकता है। तो दोस्तों, कर्मचारी इस 18 महीने के डीए एरियर को लेकर अपनी मांग पर अड़े हुए हैं। अगर केंद्रीय कर्मचारियों को सातवें वेतन आयोग के तहत डीए एरियर का बकाया मिलता है तो कर्मचारी के खाते में मोटी रकम आएगी। नेशनल काउंसिल ऑफ जेसीएम के सचिव शिव गोपाल मिश्रा के अनुसार लेवल वन के कर्मचारियों का डीए एरियर ग्यारह हजार आठ सौ अस्सी रुपये से लेकर सैंतीस हजार पाँच सौ चौवन रुपये के बीच में बनता है। वही लेवल थर्टीन या लेवल फोर्टीन के लिए कैलकुलेशन की जाए तो एक कर्मचारी के हाथ में डीए एरियर का एक लाख चौवालीस हज़ार दो सौ रुपये से लेकर दो लाख अठारह हज़ार दो सौ रुपये के बीच में भुगतान किया जाएगा। दोस्तों, दरअसल पेंशनर ने अपील किया कि वित्त मंत्रालय को 1 जनवरी 2020 से 30 जून 2021 के बीच रोके गए डीए और डीआर के एरियर को देना चाहिए। इस पर तत्काल कार्रवाई पर हम अत्यंत आभारी रहेंगे। पेंशनर का तर्क है कि डीए जब रोका गया था तब खुदरा मुद्रास्फीति तेजी से बढ़ी थी और पेट्रोल और डीजल की कीमतें, खाद, तेल और दलहन के दाम भी रिकॉर्ड ऊंचाई पर थे। ऐसे में यह बकाया एरियर का पैसा सरकार को नहीं रोकना चाहिए था। दोस्तों, आपको बता दें कि अगर यह बकाया एरियर कर्मचारियों को मिलता है तो एक मोटी रकम उनके खाते में आएगी। ऐसे में पेंशनर का कहना है कि डीए का भुगतान पेंशनर की जीवन यापन के लिए होता है। 18 महीने के दौरान लागत और खर्च लगातार बढ़े, लेकिन भत्तों में इजाफा नहीं हुआ। ऐसे में पेंशन भोगियों की एकमात्र आय पेंशन का हिस्सा महंगाई राहत को रोकना उनके हित में नहीं है। इसलिए पेंशनर का कहना है कि सरकार को इस पर एक बार फिर से विचार करना चाहिए। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।